Welcome to our channel Tech Mechanical and Electrical. Bhabha Atomic Research Centre Nuclear Recycle Board BARC NRB का तरफ से जो रिक्रूटमेंट निकल के आया था 2022 साल में, जिसका एडवर्टाइज नंबर था zero one slash two zero two two. इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन का लास्ट डेट था थर्टी अप्रैल दो हज़ार बाईस। स्टाइपेंड डेट यानी कैटेगरी वन, कैटेगरी टू और भी डायरेक्ट पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट आया था। जैसे आप लोग देख सकते हैं साइंटिफिक असिस्टेंट भी, सेफ्टी टेक्नीशियन भी, लाइब्रेरी साइंस टेक्नीशियन भी, रिगर पोस्ट के लिए। इसका एग्जामिनेशन डेट और एडमिट कार्ड डिक्लेयर हो गया है। मैं आप लोग को इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ कैसे आप लोग का एडमिट कार्ड डाउनलोड करना पड़ेगा। इससे पहले मैं बता देता हूँ, मेरा कल तबीयत बहुत ही ख़राब था, इसीलिए मैं कल शाम को या पूरा दिन मैं कुछ अपडेट नहीं दे पाया और कल शाम को अपडेट आने का बाद भी मैं अपडेट नहीं दे पाया। कल बहुत सारा स्टूडेंट ने कॉल किया, किसी का भी कॉल मैं अटेंड नहीं कर पाया, तो इसके लिए सॉरी, थोड़ा लेट करके वीडियो बना रहा हूँ, जिसका पास नोटिफिकेशन नहीं पहुंचा अभी तक। तो सभी स्टूडेंट पूरा वीडियो देखिए, वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होने वाला है। और जो भी स्टूडेंट BARC के एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो आप लोग के लिए स्पेशल क्लासेस मेरा चैनल पर है। अगर आप लोग मेरा प्लेलिस्ट में जाते हैं तो उसमें आपको मिल जाएगा DAE preliminary examination special class और DAE advance exam special class. तो उसमें दो प्लेलिस्ट है, दो प्लेलिस्ट में मिनिमम अट्ठाईस उनतीस करके वीडियो है, तो आप लोग देखिए, बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, जिसमें आप लोग को previous year question paper BARC का भी देखने को मिल जाएगा। जो आप लोग को आज मेरे को कहना था कि BARC का भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप लोग को देखने को मिल सकता है, तो क्या करना पड़ेगा, मेरा दोनों प्लेलिस्ट में जाकर आप लोग को विजिट करना है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले सभी स्टूडेंट से मेरा रिक्वेस्ट है, जो भी स्टूडेंट अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आने वाला हर टेक्निकल जॉब का आप लोग को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा मेरा चैनल से। तो अभी मैं आप लोग को ऑफिशियल साइट पर लेके चलता हूँ। तो अब देख सकते हैं मैं N R B apply form flix dot com official site पर हूँ। तो इसमें एडवर्टाइज नंबर आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसमें नीचे नोट सेक्शन पर आप लोग को क्या बता रहा है, candidate may log in to check their application status and download their call letter. Application status check कर सकते हो और कॉल लेटर भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आप लोग को एप्लीकेशन लॉगिन सेक्शन में जाके लॉगिन करना पड़ेगा। उससे पहले कौन कौन स्टूडेंट इसमें एलिजिबल है जानने के लिए आपको लिस्ट ऑफ एलिजिबल कैंडिडेट जो है इस पर आपको क्लिक करना है। स्टाइपेंडेड यानी कैटेगरी वन, कैटेगरी टू और direct recruitment D R slash one, D R slash two और डी आर स्लैश थ्री। तो इस लिस्ट को डाउनलोड कर लेना है। मैं कैटेगरी टू का लिस्ट डाउनलोड करके आपको दिखाता हूँ। तो इसमें से आप लोगों को पता चल जाएगा कि कौन, अगर आप लोग का नाम है, जो भी स्टूडेंट फॉर्म फिलअप किया है, अगर आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप लोग इधर से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे आप लोग देख सकते हैं इसमें application number, name of the candidate, candidate का फादर नेम और डिसिप्लिन आप लोग को दिया गया है। तो इसमें सोचिए किसी का नाम है राज, तो राज लिख के आपको सर्च करना पड़ेगा, तो ऑटोमेटिकली पूरा नाम अगर आप लोग सर्च करेंगे तो आप लोगों को नाम देखने को मिल जाएगा। अगर आप लोग इस लिस्ट में नाम है तो आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए एलिजिबल है, ठीक है।
सबसे पहले आप लोग लिस्ट में नाम चेक कर लेना। इसका बाद आपको फिर से जाना पड़ेगा होम सेक्शन पे। होम सेक्शन पे आने के बाद एप्लीकेंट लॉगिन सेक्शन पे आपको जाना पड़ेगा। एप्लीकेंट लॉगिन सेक्शन का डायरेक्ट लिंक मैं आज का वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। एप्लीकेशन नंबर जो आप लोग को एप्लीकेशन फॉर्म में मिल जाएगा, डेट ऑफ बर्थ और कैप्चा देने के बाद लॉगिन आपको करना है। इसके बाद आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना है। तो मैं डाउनलोड कर लिया हूँ, तो मैं आप लोग को दिखा देता हूँ क्या क्या आप लोग को इंस्ट्रक्शन फॉलो करना पड़ेगा एग्जाम देने के लिए। ओके, एक स्टूडेंट का मैं एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिया हूँ। फर्स्ट शिफ्ट में इसका एग्जामिनेशन है और इसका एग्जामिनेशन सेंटर आप देख सकते हैं, Bharat University faculty of arts and science, Agaram main road, Tiruvancheri, मतलब तमिलनाडु में आप लोग का एग्जामिनेशन इसमें होने वाला है। स्टेज वन स्टेज टू एक ही दिन में हो जाएगा। तो इसका एग्जामिनेशन डेट मेरा हिसाब से मैं आपको देख के बता देता हूँ, क्योंकि पर्सनल डिटेल्स थोड़ा सा हाइड कर दिया हूँ। ओके, फिफ्थ जून 2022 रविवार को आप लोग का एग्जामिनेशन होने वाला है। एग्जामिनेशन देने के लिए आप लोग को क्या क्या लेके जाना पड़ेगा, एडमिट कार्ड कम कॉल लेटर आपको लेके जाना पड़ेगा प्रिंट आउट करके। ओके, इसका साथ इसमें आपको बोला है those who are shortlisted in stage one only will be appear to stage two, मतलब जो भी स्टूडेंट स्टेज वन को क्लियर कर पाएगा वो सभी स्टूडेंट को स्टेज टू में बुलाया जाएगा और स्टेज टू का रिजल्ट उसी दिन ही पब्लिश किया जाएगा। एग्जामिनेशन टाइमिंग आप देख सकते हैं अढ़ाई बजे से साढ़े चार बजे सेकेंड शिफ्ट का मतलब सेकेंड स्टेज का एग्जामिनेशन होने वाला है। ओके, और जो सेकेंड स्टेज को क्वालिफाई करेगा उसको स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। स्किल टेस्ट उसी दिन नहीं होगा, इसमें बताया गया है लास्ट वीक ऑफ जून में आप लोग का स्किल टेस्ट भी हो जाएगा। मतलब बहुत जल्दी एनआरबी का रिक्रूटमेंट होता है। पहले ही मैं आप लोग को बोला था कि दो तीन महीने का अंदर ही आप लोग का अपडेट आ जाएगा। ओके, इसके बाद अगर आप लोग नीचे आते हैं जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोग का होता है, इसमें आपको ओ एम आर सीट में एग्जामिनेशन देना पड़ेगा और एक एक क्वेश्चन के लिए तीन मार्क्स रहेगा और एक गलत आंसर के लिए एक मार्क्स आप लोग का डिडक्ट हो जाएगा। तो इसमें आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में ही क्वेश्चन पेपर देखने को मिल जाएगा। और इसमें आप लोग को क्या क्या लेके जाना पड़ेगा, एडमिट कार्ड या कॉल लेटर जो आप लोग को अभी मैं दिखाया हूँ, और ये sample transparent ball point pen, black या ब्लू बॉल पॉइंट पेन, मेरा हिसाब से ब्लैक बॉल पॉइंट पेन लेके जाना सही होगा। पर्सनल हैंड सैनिटाइजर पचास एम एल का लेके जाना है, पर्सनल ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल लेके जाना है अगर आप लोग जाना चाहते हैं तो, लेकिन सैनिटाइजर आप लोग साथ में ले लेना और फेस मास्क आपको लेके जाना है और हैंड ग्लव्स आप लोग के लिए अलाउड नहीं रहेगा, ठीक है। और एग्जामिनेशन देने के बाद आप लोग को ओ एम आर सीट और क्वेश्चन बुकलेट दोनों को ही रिटर्न कर देना है, अदरवाइज आप लोग का जो कैंडिडेचर है वो कैंडिडेचर आप लोग का रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है। S C S T student आप लोग टी ए फॉर्म को क्लेम कर सकते हैं। और इसके बाद नीचे और एक फॉर्म है कोविड नाइन्टीन सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है, इसमें जस्ट आपको नाम डालना है और रेसिडेंट आप कहाँ से आप रेसिडेंट है और नीचे आप लोग साइन कर देना, इसमें और कुछ दिक्कत वाला बात नहीं है, ठीक है। तो ये था आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो। और इसका बाद मैं क्लास आप लोग के लिए प्रोवाइड करता रहूँगा, डेली मैं क्लास लेने का बात सोच लिया है, ठीक है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टाटा बाय बाय।